Hi everyone, how are you all? Are feeling good? No? जी, जो follow करेगा उसको अच्छा ही लगेगा बट जिन्हें लग रहा है कि कुछ changes नहीं दिख रहे हैं और उनकी motivation खतम हो रही है तो रुकिये क्योंकि आपके internal organs heal हो रहे हैं जो आपको नजर नहीं आ रहा So at least अपने body को 21 days priority दीजिए and dedicatedly जुड़े रही है अच्छा, क्या आपको पता है कि ये 21 days का challenge ही क्यों किया गया है इसके पीछे एक science है आपको पता है कि अगर हम कोई चीज कम से कम 21 days तक करें तो वो हमारी habit बन जाती है अगर हम इसको continuously in tips और guidelines को 21 days तक follow करेंगे तो ये हमारी habit बन जाएगी and हम हमेशा healthy रहेंगे तो ये तो बात हुई motivation की अब बात करते हैं आज के tip की जो की है don't take stress आपको पता है कि stress cortisol बढ़ाता है जो fat को कम नहीं होने देता आप कितने भी efforts कर लीजिये कितने exercise कर लीजिये जिन चले जाएए बट वो आपका जो भी fat है उसको कम नहीं होने देगा तो stress कम लो यार अब आप कहेंगे कि मैं कहना अधान है बट करना मुश्किल है बट no कृष्ण मूर्ती जी ने बोला है कि अगर आप किसी situation person, event या stress कुछ भी हो उसका कुछ भी अगर आप र्याक नहीं करते उस situation पे तो आपको stress नहीं होगा उस time पे just pause का बटन दबाना है और आप देखिएगा कि कैसे आपका stress छूम अंतर हो जाएगा यह guidelines जो भी मैं आपको दे रही हूँ अगर आप इसे follow करते रहेंगे और मेरी जो पिछली वीडियो की guidelines है उसको भी आप 21 days सक follow करते रहेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी body सिरफ physically outer से नहीं बलकि internally भी बहुत जादा heal करेगी और आप stress से भी free हो जाएंगे आप हमेशा happy रहेंगे तो आप यह जरू 21 days सक follow कीजिए उसके साथ जो भी description box में मैंने videos दी हैं उसको देखते रहें क्योंकि वो आपकी use के लिए है आपको उससे और मदद मिलेगी अपने friends को भी अगर आपके share करते हैं free challenge तो वो भी heal होंगे वो भी आपको दुआएं देंगे और वो भी अच्छा feel करेंगे उनकी life भी बहुत अच्छी होगी and मैं यही जाती हूँ कि सब हमारे आसपास बिल्कुल fit रहें इसले ही यह challenge शुरू किया गया है ज़रूर इस तक 21 days तक जुड़े रहिए बिल्कुल मस सोचिए कि आपको results नहीं आ रहे हैं क्योंकि हमने पहले ही affirm किया था be positive, think positive तो positively इसके साथ जुड़े रहिए and अपने friends को भी जोड़ते रहिए Thank you